Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 13th of September 2021. तो गाइज आज है तारीख 13 सितंबर 2021 और है मंडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे, एक बार देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है हम लोग को आज के इस वीडियो में। आज हम लोग सबसे पहले आर्टिकल में बात करेंगे थर्टींथ ब्रिक्स समिट के बारे में। अभी हाल ही में हमने देखा ब्रिक्स की समिट हुई है, तेरहवीं समिट देखने को मिली है। इस समिट के अंदर क्या क्या डिस्कशन किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे आर्टिकल होने वाला है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से प्लस मेंस के पर्सपेक्टिव से, दोनों ही तरीके से। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं ये जो Daily Current Affairs का वीडियो है ये डेली बेसिस पर मॉर्निंग में पाँच बजे अपलोड हो जाता है और ये वीडियो आपका यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग हर एक आर्टिकल को बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करते हैं प्रीलिम्स और मेंस पर्सपेक्टिव से। उसके बाद सेकंड आर्टिकल में हम बात करने वाले हैं ट्रांसफॉर्मिंग इंडियाज फूड सिस्टम को लेकर। देखो आज का टाइम पर जो हमारा फूड सिस्टम है उसको ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है, वो क्या क्या ट्रांसफॉर्मेशन हम लोग कर सकते हैं उसके बारे में डिस्कशन होगा। Indian Express के अंदर ये आर्टिकल आया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल होने वाला है। Then उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पे बात करी गई है quarterly periodic labour force survey conduct किया गया और इसकी रिपोर्ट आ चुकी है। ये पिछले साल का सर्वे है तो इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारी की टर्म्स के बारे में पता चलेगा जो कि जीएस पेपर थ्री इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वहाँ पर क्वेश्चन डायरेक्टली बन जाते हैं। Then उसके बाद आपको मालूम होगा अभी एनआईआरएफ ने रैंकिंग अपनी कंडक्ट करी है। इस रैंकिंग के अंदर भारत के बहुत सारे जो इंस्टीट्यूट्स हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। तो यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे हर एक अलग अलग कैटेगरी के अंदर भारत के अंदर कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसने यहाँ पर टॉप किया है। बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। एनआईआरएफ रैंकिंग क्या होती है ये भी हम लोग जानने वाले हैं। एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से, मतलब जीएस पेपर टू के पर्सपेक्टिव से आर्टिकल इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद एक आर्टिकल आपको ये नजर आएगा। देखो आज के टाइम पर एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए हमारी गवर्नमेंट आज के टाइम पर बहुत सारी स्कीम्स ला रही है और उस स्कीम्स के अंदर बहुत सारे लोगों को इंसेंटिव्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पर एक्सपोर्ट इससे बढ़ता हुआ नजर आएगा। एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं हमारी इकॉनमी ग्रो होगी, उसके बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। Then उसके बाद यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर के बारे में। तो ये आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर क्या है, इससे क्या फायदे होते हुए नजर आएंगे, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर जानने वाले हैं। एट the last हम बात करेंगे दुनिया का नॉर्दर्न मोस्ट आइलैंड डिस्कवर हो चुका है। देखो एक नया आइलैंड को डिस्कवर किया गया, यहाँ पे हम जानेंगे क्या नाम है, कहाँ पर वो आइलैंड देखने को मिला है और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है प्रीलिम्स और मेन्स पर्सपेक्टिव से, वो भी आप लोग याद रख सकते हो। ठीक है, तो अभी यहाँ पर जो नया आइलैंड पाया गया है उसको डिस्कवर किया गया है, वो दुनिया के सबसे ज़्यादा नदर्न साइड में। तो आपसे क्वेश्चन बने नदर्न मोस्ट आइलैंड कौन सा दुनिया भर का, तो वो एक आइलैंड एक नया है, उसको हम लोग आज देखने वाले हैं। तो गाइस बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहाँ पर जाकर मुझे फॉलो कर लेना और अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय the way दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो दोनों ही जगह पर फॉलो कर सकते हो। और आप लोग यहाँ तक पहुँच गए हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दो।
वीडियो को लाइक करने से बहुत सपोर्ट मिलता है, बहुत मोटिवेशन मिलता है, प्लस वीडियो बहुत सारे लोगों तक रीच होता है। तो एक सेकंड लगेगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। नाउ बढ़ते हैं आगे, लेकिन डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, कल संडे था तो कल का कोई आर्टिकल हमने कोई आर्टिकल नया डिस्कस किया नहीं है, क्योंकि कल संडे था। तो हमने क्या किया, उससे पहले का जो मंडे से लेकर सैटरडे तक जितने भी हमने करंट अफेयर डिस्कस किए थे वो सब हम लोगों ने संडे को कंपाइल करके पढ़े हैं। तो पूरे वीक का कंपाइलेशन आपको कल मिल चुका था, तो कल के लिए हमारे पास कोई रिविजन वाला आर्टिकल नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है आज हम रिविजन नहीं करेंगे, कल हम ऑलरेडी पूरे सप्ताह का रिविजन कर चुके हैं। तो आज से हम लोग अपने मंडे का करंट अफेयर शुरू कर रहे हैं। अब जो मंडे का होगा नहीं, आज वाला जो करंट अफेयर होगा उसको हम कल भी रिवाइज कर लेंगे। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पे चलती हैं, तो आपका रिविजन प्रोसेस भी साथ ही साथ चल रहा है, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प भी मिलने वाली है। और at the end of the month मैं यहाँ पे कोशिश ये भी करूंगा पूरा का पूरा एक मंथली कंपाइलेशन अब की बार आपको मैं दे पाऊँ, पूरा मंथली करंट अफेयर एक ही वीडियो के अंदर आपको रिवाइज करवा दिया जाए, ताकि आप लोग और अच्छे से अपने करंट अफेयर के अंदर क्लियर हो जाओ। तो स्टार्ट करते हैं। जो पहला आर्टिकल है वो इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और international relations according to your syllabus stand करता है जीएस पेपर टू के अंदर। यहाँ पे देखो तेरहवीं ब्रिक्स समिट देखने को मिली, और ब्रिक्स समिट के अंदर आपको मालूम होगा ये पांच कंट्रीज देखने को मिलती हैं, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। ये सब है। साउथ अफ्रीका यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इधर रशिया हो गया, देन उसके बाद इंडिया हो गया, देन उसके बाद चाइना हो गया, देन यहाँ पर आप लोगों को ब्राजील देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी कंट्रीज हैं, इनके बीच में मीटिंग हुई है। हालांकि क्या हुआ, कोविड नाइन्टीन पैंडमिक यहाँ पर पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ, तो ये मीटिंग हुई है वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से। तो ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू कुछ इस प्रकार से मीटिंग करवाई गई थी, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़, ये जो तेरहवीं ब्रिक्स समिट हुई है इसको कौन सी कंट्री ने चेयर किया, तो इंडिया ने यहाँ पर इस मीटिंग को चेयर किया है, इसको ध्यान रखना। ये आर्टिकल आपका देखने को मिलेगा, ये द हिंदू न्यूज़पेपर से लिया गया है, और द हिंदू न्यूज़पेपर एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारे करंट अफेयर के लिए। अब आप देख पाओगे रिसेंटली क्या हुआ, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने चेयर किया एनुअल समिट को, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, चाहे वो वनडे एग्जाम हो वहां से भी पूछा जा सकता है, ब्रिक्स समिट की जो तेरहवीं ब्रिक्स समिट हुई है इसका थीम क्या था, इसका विषय क्या था। तो इस समिट का विषय है ब्रिक्स एट द रेट फिफ्टीन, उसके बाद intra BRICS cooperation for continuity, consolidation और कंसेंसस के लिए यहाँ पर एक तरीके से कंट्रीज मिलकर कोऑपरेट कर रही हैं, उसको लेकर यहाँ पर ये थीम रखा गया है, तो आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन ये उठता है ये पंद्रहवां क्यों बोला गया है, तो पंद्रहवां मतलब यह है ब्रिक्स को बने हुए पंद्रह साल पूरे हो चुके हैं, तो पंद्रह साल पूरे होने के अवसर पर यहाँ पे ब्रिक्स एट द रेट फिफ्टीन लिखा गया है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं क्या क्या एग्जैक्टली बातचीत हुई। देखो सबसे पहला पॉइंट नोट डाउन करने वाला वो यह है, इस मीटिंग का जो हाईलाइट वो है, देखो बहुत सारे सेवरल, बहुत सारे नए नए इनिशिएटिव्स चलाए गए थे ब्रिक्स के अंडर में, वो कहाँ तक उनकी अचीवमेंट हुई है, कहाँ तक वो जो जितने भी इनिशिएटिव्स थे उन्होंने अच्छे से वर्क किया है, उसको यहाँ पर इसके ऊपर फोकस किया गया।
तो आप कह सकते हो कि जैसे कौन कौन से इनिशिएटिव थे, एक एग्रीमेंट था cooperation in the field of remote sensing satellites को लेकर था। उसके बाद दूसरा वैक्सीन रिसर्च के ऊपर ये कंट्रीज मिलकर कोऑपरेट करके काम कर रही थी। दोनों कंट्रीज मिलकर डेवलपमेंट सेंटर्स के ऊपर काम कर रही थी। दोनों कंट्रीज, ये सारी कंट्रीज, दोनों कंट्रीज कह रहा हूँ मैं, सॉरी, ये जो सारी कंट्रीज है ये मिलकर ग्रीन टूरिज्म के ऊपर काम कर रही थी। तो यहाँ पर इस ब्रिक्स समिट के अंदर देखा गया कि जितने भी ये नए इनिशिएटिव्स थे, इन इनिशिएटिव ने कितना अचीवमेंट हासिल किया है, कितने अच्छे से इनिशिएटिव वर्क करके नजर आए हैं, वो चीज़ देखी गई। उसके बाद यहाँ पर फोकस रखा है इन पांचों कंट्रीज ने मिलकर पोस्ट कोविड ग्लोबल रिकवरी के अंदर। तो ये पांचों कंट्रीज मिलकर फोकस करने वाली हैं कि एक प्रकार से कोविड के बाद एक तरीके से दुनिया भर में रिकवरी काफ़ी तेज़ी से हो। साथ ही साथ ब्रिक्स का कोऑपरेशन को इंक्रीज करने के यहाँ पर डिस्कशन हुआ। आप कह सकते हो पांचों कंट्रीज ने मिलकर कोशिश कराए अपने रिलेशंस को मेंटेन करके मजबूत रखने के साथ साथ जो है कोविड वाली जो सिचुएशन है उससे टैकल किया जा सके। देन उसके बाद एट द लास्ट अगर हम बात करें, इन कंट्रीज ने मिलकर अडॉप्ट कर लिया है BRICS counter terrorism action plan. मतलब कि ये पांचों कंट्रीज मिलकर टेररिज्म यानी आतंकवाद को टैकल करती हुई नजर आएंगी, आतंकवाद के खिलाफ यहाँ पे काम करती हुई नजर आएंगी, आतंकवाद को काउंटर करती हुई नजर आएंगी, चाहे वो आतंकवाद हो, रेडिकलाइजेशन हो, ऑनलाइन टेररिस्ट थ्रेट हो, border management, information intelligence sharing हो, तो इन सभी सेक्टर में पांचों कंट्रीज मिलकर काम करेंगी। इस चीज़ को लेकर एक कॉन्सेप्ट अडॉप्ट किया गया है। ओके, नाउ क्वेश्चन यह है, सबसे पहली बात ब्रिक्स क्या है, यहाँ पे हम लोगों ने ये जान लिया। अब आप यहाँ पर इसका इस्तेमाल मेंस में कर सकते हो, अपने पॉइंट्स तैयार कर सकते हो। अब प्रीलिम्स में इस बॉडी से रिगार्डिंग क्वेश्चन बन सकता है, ब्रिक्स क्या है एग्जैक्टली। तो ब्रिक्स एक एक्रोनिम है। एक्रोनिम क्या होता है तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका देखने को मिलेगा। इसका एक्रोनिम क्या होगा? एक्रोनिम ये होगा बी का स्टार्ट, ब्राजील का बी शुरुआत, रशिया का आर शुरुआत, इंडिया का आई स्टार्टिंग का, चाइना का सी और साउथ अफ्रीका का एस। तो यहाँ पर B R I C S इसको बोलते हैं एक्रोनिम। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये पांच कंट्रीज इसके अंदर देखने को मिलती है। दूसरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, साल 2001 के अंदर एक ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे जिनका नाम था जिम ओनिल, इन्होंने यहाँ पर यह टर्म दिया था ब्रिक। ओके, और यहाँ पर ये टर्म दिया था ब्रिक पांच कंट्रीज, सॉरी पहले चार कंट्रीज हुआ करती थी, आपको ध्यान रखना है। पहले यहाँ पर साउथ अफ्रीका नहीं था, साउथ अफ्रीका बाद में आके जुड़ा है, मैं भी आपको बताऊंगा कौन से साल में जुड़ा। पहले यह ब्रिक कहलाता था क्योंकि ये जो चारों कंट्रीज थी ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना, ये एमर्जिंग इकोनॉमीज की तरह देखने को मिल रही थी। उसके बाद आप कह सकते हो कि यहाँ पर साउथ अफ्रीका कब आया, साउथ अफ्रीका को इन्वाइट किया कि आप आकर ब्रिक ज्वाइन करो साल 2010 के अंदर। तो साल 2010 के अंदर यहाँ पर ब्रिक को यहाँ पर साउथ अफ्रीका ने ज्वाइन करा, देन उसके बाद यहाँ पर ये हो गया ब्रिक्स, क्योंकि यहाँ पर एस आ चुका है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं ब्रिक्स के पास क्या ताकत। देखो ताकत बहुत ज़्यादा है। अगर हम बात करें पांचों कंट्रीज को साथ में मिलाएं तो दुनिया भर के जो पॉपुलेशन है उसका 41% जो ग्लोबल पॉपुलेशन है वो इन पांचों कंट्रीज के अंदर देखने को मिलेगी। पहली पावर यह है इनके पास। दूसरी पावर, दुनिया भर की जो जीडीपी है उसके 24% जीडीपी ये पांच कंट्रीज मिलकर कॉन्ट्रीब्यूट करती हैं, दूसरी पावर। तीसरी पावर, दुनिया भर का जो व्यापार होता है उसमें से पांचों कंट्रीज के बीच में 16% का यह व्यापार देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको ये और पावर्स इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। अब क्वेश्चन ये है, ब्रिक्स को इस साल 2021 के अंदर किसने चेयर किया? तो इंडिया ने यहाँ पर इसको चेयर किया है। वनडे एग्जाम के लिए वापस से बन सकता है, ध्यान रखना।
और अभी यहाँ पर बात करिए 2014 की, देखो छठा ब्रिक्स का समिट हुआ था फोर्टलेजा ब्राजील के अंदर साल 2014 में। तब लीडर्स ने मिलकर एक एग्रीमेंट भी साइन किया था। जितने भी ब्रिक्स के लीडर्स थे उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया। एग्रीमेंट के अंदर इन्होंने यहाँ पर फोकस रखा कि एक नया डेवलपमेंट बैंक को बनाया जाएगा और उस नए डेवलपमेंट को बैंक को बनाया भी गया। चाइना के शंघाई के अंदर वो उसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। इसका मेन फोकस यही था, इनके मेंबर्स को जब भी यहाँ पर कोई ज़रूरत होती है शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी वगैरह सपोर्ट वगैरह प्रोवाइड करने का ये बैंक काम करता है। तो आपको ध्यान रखना है ब्रिक्स के लिए एक बैंक है, वो कौन सा है, वो है न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसका हेडक्वार्टर शंघाई के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर मैंने ये पिक्चर भी लगा दी है, जो जो डिस्कशन हुआ है, जैसे कि हम लोगों ने बात करा कि यहाँ पर फोकस क्या क्या रखा गया। देखो यहाँ पर एक यूएनएससी रिफॉर्म को रख, लेकर भी फोकस रखा गया है। समिट ने यहाँ पर मुद्दा उठाया है कि जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, आपको मालूम होगा हमने हाल ही में डिस्कस भी किया था, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जिसके अंदर पंद्रह मेंबर्स हैं, दस नॉन परमानेंट मेंबर हैं, पाँच परमानेंट मेंबर हैं। इनका मेन यहाँ पे जो पांच परमानेंट मेंबर है इनको बोला गया आज के टाइम पर यहाँ पे रिफॉर्म करने की ज़रूरत है, यहाँ पर एक तरीके से बदलाव करने की ज़रूरत है। परमानेंट मेंबर में इंडिया को भी होना चाहिए, इंडिया भी अपना एक बहुत महत्वपूर्ण रोल यहाँ पे प्ले कर सकता है, क्योंकि इंडिया भी एक one of the most populous plus एक इमर्जिंग इकॉनमी देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर इंडिया का रोल भी होना चाहिए। तो यूएनएससी रिफॉर्म्स को लेकर चर्चा हुई, क्लाइमेट कोऑपरेशन को लेकर चर्चा हुई है कि ये दोनों कंट्रीज, सॉरी फिर बोलो दोनों, यहाँ पे जो पांचों कंट्रीज हैं ये मिलकर किस प्रकार से क्लाइमेट चेंज को लेकर टैकल करेंगे उसके बारे में डिस्कशन हुआ। प्लस आने वाले टाइम पर साल 2021 से 24 तक यहाँ पर एग्रीकल्चर कोऑपरेशन के अंदर यहाँ पर काम करने वाली हैं, पांचों कंट्रीज मिलकर एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर कोऑपरेट करेंगी। प्लस उसके बाद अफगानिस्तान को लेकर सिचुएशन डिस्कशन करा गया और उसके बाद टूरिज्म को लेकर यहाँ पर चार पांचों कंट्रीज ने फोकस रखा कि टूरिज्म के अंदर ये पांचों कंट्रीज मिलकर कोऑपरेट करने वाली हैं, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट इकोनॉमी को बनाने वाले हैं। तो ये फोकस रखा गया ब्रिक्स समिट के अंदर। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कैसे क्वेश्चन बन सकता है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल एग्रीकल्चर के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और एग्रीकल्चर स्टैंड करता है आपका जीएस पेपर थ्री के अंदर। इस आर्टिकल में बात हो रही है ट्रांसफॉर्मिंग इंडियाज फूड सिस्टम को लेकर। ये आर्टिकल Indian Express के अंदर कवर किया गया था, आप देख पाओगे कल का यह आर्टिकल है कि किस प्रकार से जो इंडिया का फूड सिस्टम है वो आज के टाइम पर उसको रिस्पॉन्ड करना चाहिए क्लाइमेट क्राइसिस को देखते हुए। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि आज के टाइम पर जो फूड सिस्टम है ना उसके अंदर सस्टेनेबिलिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आज के टाइम पर क्लाइमेट चेंज हम लोग को देखने को मिल रहा है, ग्लोबल वार्मिंग देखने को मिल रही है, इसकी वजह से बहुत सारे सेक्टर्स अफेक्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पे हमें फूड सिस्टम को एक तरीके से सस्टेनेबल रखना होगा। साथ ही साथ यूनाइटेड नेशन रिपोर्ट जो फूड सिस्टम के ऊपर है, इन्होंने सजेस्ट किया है कि देखो आज के टाइम का जो फूड सिस्टम है ना वो उसके अंदर बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी देखने को मिलेगी, कोई कोई कहीं पे ज़्यादा पावर से कहीं पर कम पावर से पावर इम्बैलेंस देखने को मिलेगा। प्लस यहाँ पर बोला गया वुमेन्स के लिए ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर नहीं देखने को मिलती हैं, तो उसको लेकर आर्टिकल है। अब हम समझेंगे आज के टाइम पर भारत के अंदर जो फूड सिस्टम है इसको लेकर चैलेंजेस क्या क्या हैं, दिक्कतें क्या क्या हैं। सबसे पहली दिक्कत ग्रीन रिवॉल्यूशन का इफेक्ट। आप कहोगे ग्रीन रिवॉल्यूशन तो बहुत अच्छी चीज़ है, यहाँ पर एग्रीकल्चर को प्रमोट करता है, बिल्कुल एग्रीकल्चर डेवलपमेंट को यहाँ पर ग्रीन रिवॉल्यूशन बोला गया, हरियाली आएगी, ठीक है, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट को यहाँ पर इससे कनेक्ट किया गया। लेकिन आपको ध्यान देना है एग्रीकल्चर ये डेवलपमेंट हो रहा है उसी प्रकार से क्या हो रहा है, इरिगेशन बढ़ रहा है, इरिगेशन बढ़ रहा है, उसकी वजह से क्या हो रहा है, सॉइल इरोजन देखने को मिला, सॉइल इरोजन बढ़ रहा है, ठीक है। उसके बाद ग्राउंड वाटर डिप्लीशन हो रहा है। मैंने आपको ग्राउंड वाटर के बारे में कल भी एक रिवीजन में कवर करवाया था, प्लस पिछले हफ्ते हमने डिस्कशन किया था। ज़्यादा इरिगेशन की वजह से क्या हो रहा है, आज के टाइम पर जो ज़मीन के नीचे सतह के नीचे पानी है वो एक तरीके से कम होता हुआ नजर आ रहा है, ग्राउंड वाटर डिप्लीट होता हुआ नजर आ रहा है। भारत को इसको प्रोटेक्शन देने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, ये हमने डिस्कशन किया था। ऐसी दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। उसके बाद आज के टाइम पर जो बहुत सारी पॉलिसीज़ है वो पॉलिसीज़ मतलब अलग ही तरीके से चल रही हैं। क्या हो रहा है आज के टाइम पर एग्रीकल्चर में दो चीज़ों के ऊपर मेन फोकस किया जा रहा है, वो क्या है, एक तरफ राइस हो गया और एक तरफ वीट हो गया, इन्हीं को उगाए जाओ और इन्हीं से पैसा कमाए जाओ। यहाँ पर एक फोकस यही है कि एक तरफ सब के सब इसी इन्हीं सब चीज़ों की तरफ बाइस्ड हैं, बाकी सारी क्रॉप्स हैं वो रह जाती हैं, उनके ऊपर भी फोकस रखना चाहिए। तो यहाँ पर ऐसा एक तरफ फोकस हटाना पड़ेगा। उसके बाद आज के टाइम पर भारत के अंदर माल न्यूट्रिशन की काफ़ी बड़ी समस्या देखने को मिलेगी। माल न्यूट्रिशन मतलब कुपोषण वाली, ठीक है, उन लोगों को खाना नहीं मिल रहा है। तो नेशनल फूड हेल्थ सर्वे का अगर हम बात करें, ये जो पांचवा है, इस सर्वे ने बताया कि आज के टाइम पर अंडर न्यूट्रिशन नहीं कम हुआ। अंडर न्यूट्रिशन मतलब बहुत सारे बच्चे हैं जिनको पोषण भरपूर खाना नहीं मिल रहा है, और इस टाइप के बच्चे, इस टाइप के जो लोग हैं वो बहुत सारे राज्यों के अंदर देखने को मिलेंगे और ये कम नहीं हो पा रहा है। इनफैक्ट जो ओबिसिटी है वो लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। लोगों को अच्छा खाना नहीं मिलेगा, ऑब्वियसली बात है उनकी हेल्थ खराब होगी क्योंकि ज़्यादा कमा नहीं पा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ देखने को मिल रही है। तो फूड सिस्टम का एक बहुत बड़ा चैलेंज भारत के अंदर ये भी है, कुपोषण ज़्यादा है, सही से फूड डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया के अंदर देखने को मिलेगा नहीं। उसके बाद यहाँ पे बोला गया क्या क्या स्टेप्स की ज़रूरत है, हमें किस किस चीज़ों की ज़रूरत है अगर आपको इंडियन फूड सिस्टम को ट्रांसफॉर्म करना है। पहला स्टॉप क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन। पहला स्टेप यह है, आपने जो राइस और वीट के ऊपर फोकस किया है ना, उसको थोड़ा सा हटाकर सारे ही वीट्स की सारे जो सारे क्रॉप्स हैं उनकी तरफ फोकस करो, ठीक है। आप डाइवर्सिफाई रखो अपने चॉइस को, चाहे वो millets, pulses, oil seed, horticulture, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इनको आपको इक्वली कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, ना कि राइस और वीट के ऊपर ही आप लोग फोकस करते हुए चल रहे हो। उसके बाद दूसरा स्टेप यहाँ पर बोला गया कि बहुत सारे चेंजेस आपको एग्री सेक्टर के अंदर करने पड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल भी यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, जो फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है इनको अच्छा प्राइसेस मिलना चाहिए, जो हमारे छोटे मोटे फार्मर्स किसान भाई हैं उनको अच्छा पैसा मिलना चाहिए, अच्छा कंट्रीब्यूशन वो लोग करेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल है ई चौपाल का। ई चौपाल एक एग्जाम्पल है टेक्नोलॉजी की बेनिफिट स्मॉल फार्मर्स का, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ें हैं जो कि फार्मर्स को बेनिफिट प्रोवाइड करवाती हैं। उसके बाद वेमेन एम्पावरमेंट, वेमेन एम्पावरमेंट भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
अगर आप लोग को इनकम्स बढ़वाने हैं या फिर न्यूट्रिशन को इंक्रीज करना है। जैसे एग्जांपल दिया गया, जो विमेन कोऑपरेटिव और ग्रुप्स हैं बहुत सारे, जैसे कि यहाँ पर बोला गया कुदम्बश्री केरला के अंदर है, ये काफ़ी हद तक हेल्पफुल रहने वाला है। तो वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा, खासकर एग्री सेक्टर के अंदर। उसके बाद आपको फूड सिस्टम जो है ये सस्टेन होता हुआ नजर आएगा, इसके ऊपर आपको फोकस रखना पड़ेगा। देखो आज के टाइम पर हम लोग क्या कर रहे हैं, एग्री सेक्टर से ही बहुत सारा एक तरीके से पोल्यूशन वगैरह भी क्रिएट कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पर फोकस रखना है अपने सस्टेनेबिलिटी के ऊपर, अपने फूड सिस्टम को सस्टेनेबल बनाना है ताकि आगे हम लोग लंबे समय तक इसको खींच सके। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। उसके बाद हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और सोशल प्रोटेक्शन की अगर हम बात करें, यहाँ पर कुछ हटके बात करी गई है। देखो एग्रीकल्चर के अलावा आपको आज के टाइम पर पता चल गया होगा, कोविड नाइन्टीन पैंडमिक ने दिखाया हमारे कंट्री की क्या कमज़ोरी है। कमज़ोरी यह है हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो इस टाइप के हमें स्टेप्स उठाने पड़ेंगे और बहुत सारे प्रोग्राम्स चलाने पड़ेंगे हम लोग को और भी सेक्टर्स को इंप्रूव करने के लिए, रूरल एरियाज़ को और ज़्यादा इंप्रूव करने के लिए। जो हमारा फूड सिस्टम है उसको एक ज़रूरत है बहुत ज़्यादा मजबूत सोशल प्रोटेक्शन प्रोग्राम की। इंडिया लंबे समय से यहाँ पर बहुत सारे प्रोग्राम्स चला भी रहा है। इंडिया एक तरीके से बहुत सारे प्रॉब्लम जैसे कि पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो गया, national rural employment guarantee act हो गया, ये सारे प्रोग्राम्स हो गए, ठीक है। इन सबसे कहीं ना कहीं लोगों की इनकम्स वगैरह इंप्रूव हो रही है, लेकिन इस टाइप की चीज़ें हम लोग को और भी ज़्यादा ज़रूरत में देखने को मिलेंगी और भी हम लोग को ऐसे प्रोग्राम्स लेकर आने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में बात की गई। देखो आज के टाइम पर नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर को भी आपको इक्वली इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा, जैसे कि जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस होते हैं उनको आपको मजबूत करके चलना पड़ेगा, क्योंकि वो भी एक वो एक तरीके से प्रोसेसिंग पार्ट है, फूड को प्रोसेस वहाँ पर ही किया जाता है। तो एक उसको ऊपर आप जब फोकस करोगे तो ऑब्वियसली बात है आपका जो ये फूड सिस्टम है वो कहीं ना कहीं ग्रो करता हुआ नजर आएगा। वे फॉरवर्ड क्या है कि आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करो। साइंस एंड टेक्नोलॉजी काफ़ी इंपॉर्टेंट ड्राइवर्स हैं जो कि आपकी टेक्नोलॉजी को, आपके फूड के सिस्टम को ट्रांसफॉर्म ज़्यादा तेज़ी से करेंगे। नई टेक्निक्स आएंगी, नई टेक्नोलॉजीज आएंगी, तो आपका फूड सिस्टम भी ज़्यादा तेज़ी से यहाँ पर ट्रांसफॉर्म होता हुआ भी नजर आएगा। प्लस लोगों की इनकम्स वगैरह भी ग्रो होंगी, प्लस लोगों को एक तरीके से पोषण भरपूर खाना भी मिलेगा। वो उसके साथ बोला गया जो यूएन सेक्रेटरी जनरल हैं उन्होंने एक तरीके से यहाँ पर फूड सिस्टम समिट रखा है। सितंबर 2021 के अंदर फूड सिस्टम समिट होगा, जिसका मेन फोकस यह है हमारे दुनिया भर का जो फूड सिस्टम है उसको ट्रांसफॉर्म करने की बातचीत करी गई है, क्योंकि आपको मालूम होगा हमने अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को सेट कर रखा है। साल 2030 तक हम लोगों ने अपने 17 गोल सेट कर रखे हैं, उसमें बहुत सारे गोल पॉवर्टी को लेकर हैं, हंगर को लेकर हैं, इन सब चीज़ों को भी टैकल करना है, एक अच्छा फूड प्रोवाइड करवाना है। तो हमारे पास हमारा पूरा फोकस होना चाहिए कि हम लोग जल्द से जल्द अपने इन गोल्स को अचीव करें, तो उसको लेकर भी एक समिट जल्दी हम लोग को देखने को मिलेगा। ओके, उसके बाद आएंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल पॉलिटी एंड गवर्नेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और पॉलिटी एंड गवर्नेंस स्टैंड करता है जीएस पेपर 2 के अंदर।
यहाँ पर चर्चा हो रही है quarterly bulletin of periodic labour force survey, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये आपको देखने को मिलेगा। न्यूज़ में क्यों है आप देख पाओगे, यहाँ पर ये पीआईबी का आर्टिकल है। मैं आपको सारे सोर्सेज दिखाता रहूँगा कहाँ कहाँ से सारे आर्टिकल्स को लिया गया है, और पीआईबी एक one of the most important source है आपके यूपीएससी करंट अफेयर के लिए। यहाँ पर न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है, जिसको हम लोग एनएसओ बोलते हैं, इन्होंने रिलीज़ किया एक तरीके से पीरियोडिक लेबर सर्वे को। अब ये सर्वे कौन से महीने का है, तो अक्टूबर से लेकर दिसंबर 2020, यानी कि इन तीन महीने का ये सर्वे है, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पर इसको क्वार्टरली बोला गया है। तो ये अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये तीन महीने का साल 2020 का सर्वे है। इसमें ये बताया लगा, बताया गया कितने जो लेबर है उन्होंने पार्टिसिपेट किया, कितने उन्होंने वर्क किया, कितने बेरोजगार रह गए, यहाँ पर इस सर्वे के अंदर ये बताया लगा है। जो ये डेटा सेट है ना, ये क्वार्टर वाला है और ये कहीं ना कहीं एनुअल वाले से अलग होता है। एनुअल वाला होता है वो पूरे साल के लिए होता है, क्वार्टर वाला होता है वो तीन महीने के लिए होता है। तो आपको ध्यान रखना है एनुअल रिपोर्ट अलग होती है। एनुअल रिपोर्ट के अंदर सभी सेक्टर्स को कवर किया जाता है, चाहे वो गाँव का एरिया हो चाहे वो शहर का एरिया हो, सभी जगह पर जो अनएम्प्लॉयमेंट डेटा है उन सबको रिलीज़ किया जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, अभी यहाँ पर ज़्यादातर फोकस आप कह सकते हो कम एरियाज पर रखा जाता है। अब यहाँ पे ये सारी रिपोर्ट किसने पब्लिश करी है, वो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने किया है। तो एनएसओ एक सेंट्रल स्टैटिस्टिकल एजेंसी है हमारे भारत सरकार की, जिसको बनाया गया था स्टैटिस्टिकल सर्विस एक्ट 1980 के अंडर में यहाँ पे वर्क करता है। Ministry of statistics and programme implementation के अंडर में आता है। तो ध्यान रखना ये इसी प्रकार के बहुत सारे स्टैटिस्टिक्स अलग अलग सेक्टर में प्रोवाइड करवाता है, जिससे हमारे इस भारत सरकार के पास बहुत सारा डेटा आता है और वो उस डेटा के हिसाब से अपना डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे इस पीरियोडिक सर्वे के अंदर क्या क्या बोला गया। इस पीरियोडिक सर्वे के अंदर पहला पॉइंट ये देखने को मिलेगा अनएम्प्लॉयमेंट रेट, जो बेरोजगारी है पंद्रह साल या पंद्रह साल से ऊपर वाले लोगों की अर्बन एरियाज के अंदर, ठीक है, शहर वाले एरियाज के अंदर जो पंद्रह साल हैं या पंद्रह साल से ऊपर वाले लोग हैं उनके अंदर बेरोजगारी बढ़ी है। क्यों? अक्टूबर और दिसंबर के अंदर, अक्टूबर और दिसंबर साल 2020 के अंदर ये अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, बेरोजगारी का रेट है 10.3 परसेंट। इसको हम कंपेयर करें पिछले समय से तो पिछला था 7.9 परसेंट, तो ऑब्वियसली बात है 7.9 परसेंट से 10.3 परसेंट इंक्रीज हुआ है, तो बेरोजगारी इंक्रीज हुई है, यहाँ पर इस सर्वे ने बताया। सेकंड पॉइंट यहाँ पर इस सर्वे ने बताया जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है वो कम हुआ है, मतलब जो लोग हैं लेबर के अंदर उन्होंने पार्टिसिपेट कम किया है। जो पंद्रह साल के हैं, पंद्रह साल से ऊपर वाले लोग हैं अर्बन एरियाज के अंदर, उनका पार्टिसिपेशन 47.3 परसेंट देखने को मिला अक्टूबर एंड दिसंबर के अंदर, जो कि पहले 47.8 परसेंट हुआ करता था, तो थोड़ा सा यहाँ पर ये डाउन होता हुआ नजर आया है। प्लस वर्कर पॉपुलेशन रेशियो, अब ये वर्कर पॉपुलेशन रेशियो क्या होता है तो मैं आपको बता देता हूँ। वर्कर पॉपुलेशन रेशियो इसको डिफाइन किया जाता है as a percentage of employed person, मतलब कि जितनी जनसंख्या है उसके अंदर कौन से व्यक्ति ऐसी हैं जो कि एम्प्लॉयड हैं, जिनको यहाँ पर जॉब मिल चुकी है। तो वर्कर्स पॉपुलेशन रेशियो आप कह सकते हो यहाँ पर कि भी थोड़ा सा ये जो अक्टूबर और दिसंबर का है ये 42.4 परसेंट है, ये पहले 44 हुआ करता था, मतलब वर्कर पॉपुलेशन रेशियो भी गिरा हुआ नजर आएगा, मतलब लोगों को जो जॉब्स वगैरह है वो कम ही मिली हैं, लोग बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयड नहीं हो पाए हैं, लोग अनएम्प्लॉयमेंट में ज़्यादा रहे हैं, उसको लेकर यहाँ पर इस सर्वे के अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिली हैं। ओके, देन उसके बाद अब हम बात करते हैं पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के बारे में। एग्जैक्टली ये सर्वे क्या है? देखो, ये सर्वे एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट एक तरीके से प्ले करता है लेबर फोर्स के सेक्टर के अंदर। हमारे पास लेबर को लेकर बहुत सारा डेटा आ जाता है। इस सर्वे को लॉन्च किया गया था नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के थ्रू, आपको ध्यान रखना है अप्रैल 2017 के अंदर। इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि लेबर के अंदर जो एम्प्लॉयमेंट रेट है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, जो इंडिकेटर है, इनको सबको लेकर एक डेटा को पब्लिश किया जाए। इसके ऊपर ये लोग फोकस रखते हैं। और यहाँ पर तीन annual report periodic labour force survey की आ चुकी हैं, अभी तक रिलीज हो गई हैं तीन रिपोर्ट। जुलाई 2018 की एक रिपोर्ट है, 2017 से लेकर 2018 की, 2018 से 19, 2019 से 20, तो तीन साल की हमारे पास रिपोर्ट रिलीज़ करी गई है। अभी पर ईयर की भी एक जो रिपोर्ट आएगी उसमें भी डिस्कशन होगा आने वाले टाइम पर, एक साल की रिपोर्ट और आने वाली है, उसके बारे में भी हम लोग यहाँ पर बातचीत करेंगे। अभी सिर्फ और सिर्फ क्वार्टरली रिपोर्ट है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पर कुछ टर्म्स के बारे में बताया गया। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या होता है, मतलब कि ऐसे परसेंटेज ऑफ लोग जो कि एक तरीके से आप कह सकते हो लेबर फोर्स के अंदर हैं, तो यहाँ पर उनका पार्टिसिपेशन रेट क्या है उसको देखा जाता है। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया कि जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है, मतलब कि इसको डिफाइन किया जाता है, मान लो कितने लोग लेबर फोर्स के अंदर हैं, काम कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट रेट आपको मालूम ही है, बेरोजगारी देखी जाती है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और एजुकेशन आता है जीएस पेपर टू के अंदर। यहाँ पे बात हो रही है एनआईआरएफ रैंकिंग्स के बारे में। एनआईआरएफ रैंकिंग्स 2021 को लाया गया। आर्टिकल न्यूज़ में क्यों है, अगेन पीआईबी का आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। यहाँ पर रिसेंटली जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज करी है, आप कह सकते हो डेटा रिलीज किया है और वो रैंकिंग रिलीज करी है। रैंकिंग को किसने एक तरीके से इंस्टीट्यूट किया, किसके अंडर में रिलीज करी गई है, तो नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। आपको ध्यान रखना है एनआईआरएफ की फुल फॉर्म क्या है, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। यहाँ पर क्या होगा, भारत के जो बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं उनके अंदर यहाँ पर डिफरेंस देखा जाएगा, किस इंस्टीट्यूट ने कितना अच्छा परफॉर्म किया है, उन चीज़ों को लेकर यहाँ पर रैंकिंग दी जाएगी कि इंजीनियरिंग सेक्टर के अंदर आईआईटी मद्रास बढ़िया है, या एक तरीके से फार्मेसी के अंदर ये वाला यूनिवर्सिटी बढ़िया है, ये वाला इंस्टीट्यूट बढ़िया है, इसके ऊपर यहाँ पर चर्चा की गई है। अब जितने भी इंस्टीट्यूट्स होंगे लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो 6000 इंस्टीट्यूट ने इस रैंकिंग के अंदर पार्टिसिपेट किया। इन 6000 इंस्टीट्यूट में से बताया गया इन इन सेक्टर के अंदर ये इंस्टीट्यूट टॉप पर है, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। लेकिन क्या देखा जाता है, सबसे पहली बात इन इंस्टीट्यूट के अंदर देखा जाएगा टीचिंग लर्निंग सोर्सेज को, रिसर्च और प्रोफेशनल प्रैक्टिस, ग्रेजुएशन आउटकम्स क्या है, आउटरीच और इंक्लूसिविटी देखा जाएगा, साथ साथ जो पीयर परसेप्शन है वो देखा जाएगा और कॉन्टैक्टनेस यहाँ पर लोगों के बीच में किस प्रकार से है वो देखा जाएगा। इन चीज़ों के बेसिस पर, इन पैरामीटर्स के ऊपर यहाँ पर रैंकिंग डिसाइड करी जाएगी। अलग अलग ग्यारह कैटेगरीज रखी हैं। देखो जो इंस्टीट्यूशन होते हैं वो अलग अलग तरीके के होते हैं। यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट अलग होते हैं, मेडिकल इंस्टीट्यूट अलग होते हैं, मैनेजमेंट अलग होते हैं, कॉलेज अलग है, फार्मेसी इंस्टीट्यूट अलग है, लॉ, आर्किटेक्चर, डेंटल रिसर्च सब अलग अलग है। तो इन सब के अंदर हम बात करेंगे कौन से कॉलेजेस ने या फिर कौन से इंस्टीट्यूट ने टॉप किया है।
अब यहाँ पर जो भी हम लोग देखो, पहले तो रैंकिंग नहीं थी हमारी, ये जो एनआईआरएफ वाली रैंकिंग है ना, ये हम लोग इंडिया वाले क्यों लॉन्च करे हैं तो आपको मालूम होगा, इससे पहले यहाँ पर दुनिया भर की एक रैंकिंग आती है Q S world university ranking. यहाँ पर दुनिया भर के जो यूनिवर्सिटीज़ है उनकी रैंकिंग दी जाती है कि दुनिया भर में एक टॉप पर ये यूनिवर्सिटी यह है, सेकंड पर यह है, थर्ड पर यह है। उसके बाद यहाँ पर एक और रैंकिंग आती है, सब वर्ल्ड लेवल पर आती है। इंडिया ने अपने ऊपर फोकस किया क्योंकि ये लोग कहीं ना कहीं इंडिया को नीचे रख देते हैं। अब इंडिया अपने हिसाब से यहाँ पर एक रैंकिंग लेकर आया है जिसमें इंडियन जितने भी यूनिवर्सिटीज़ होंगी या एक तरीके से इंस्टीट्यूट्स होंगे उनकी रैंकिंग डिसाइड करी जाएगी। प्लस आज के टाइम पर जो ये एनआईआरएफ है इसका लॉन्ग टर्म प्लान यही है कि हम लोग इंटरनेशनल लेवल पर भी एक टेबल बनाकर चलें, इंटरनेशनल लेवल पर भी हम लोग अपने सारी रैंकिंग्स वगैरह को दिखाएँ, ठीक है। अब बात करते हैं इंडियन रैंकिंग्स के हाईलाइट्स के बारे में। ओवरऑल की बात करें तो ओवरऑल पूरे रैंकिंग की बात करते हैं, पूरे रिपोर्ट की, तो इसमें सबसे टॉप पर देखने को मिलेगा भारत के अंदर आईआईटी मद्रास, दूसरा है आईआईएससी बैंगलोर, तीसरा आईआईटी बॉम्बे। ये एक तरीके से कंट्री के टॉप तीन एजुकेशन इंस्टीट्यूट हैं जो कि बिल्कुल टॉप पर है। अब हम बात करते हैं अलग अलग कैटेगरी वाइज। यूनिवर्सिटी के अंदर बात करें तो यूनिवर्सिटी में आईआईएससी जो बेंगलुरु है वो टॉप करा है इसने इस कैटेगरी के अंदर। रिसर्च, अगर रिसर्च इंस्टीट्यूशन के मामले में बात करें तो आईआईसी बेंगलुरु बेंगलुरु वापस से इसने टॉप किया इस कैटेगरी के अंदर। कॉलेजेस के मामले में बात करें तो मिरिंडा कॉलेज ने यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन हासिल करी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लेडी श्री राम कॉलेज है। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इंजीनियरिंग के अंदर अगर हम बात करें तो आईआईटी मद्रास टॉप पर है। मैनेजमेंट में बात करें तो IIM Indian Institute of Management Ahmedabad top पर है। उसके बाद मेडिकल के अंदर बात करें तो एम्स टॉप पर रहा है। उसके बाद फार्मेसी की अगर बात करें एम्स न्यू दिल्ली टॉप पर रहा है, ठीक है। उसके बाद फार्मेसी की बात करें तो जामिया हमदर्द टॉप पर रहा है। उसके बाद आर्किटेक्चर की बात करें तो आईआईटी रुड़की टॉप पर रहा है। लॉ की बात करें तो National Law School of Indian University Bangalore ये टॉप पर रहा है। डेंटल की बात करें तो Manipal College of Dental Sciences Manipal के अंदर है, वो टॉप पर रहा है। तो आपको देखना है अलग अलग कैटेगरीज के अंदर कौन कौन से इंस्टीट्यूट्स टॉप पर हैं, या एज ए एग्जाम्पल आप लोग अपने मेंस के अंदर इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद बात करेंगे अगले आर्टिकल की। अगला आर्टिकल इकोनॉमी पर्सपेक्टिव इंपॉर्टेंट है और इकोनॉमी आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है कि देखो एक्सपोर्ट को बूस्टअप करने के लिए, एक्सपोर्ट मतलब अपनी कंट्री से सामान हम ज़्यादा से ज़्यादा भेजें बाहर, तो एक्सपोर्ट को बूस्टअप करने के लिए कुछ स्कीम्स को थ्रू यहाँ पर इंसेंटिवाइज किया गया है। यहाँ पर यहाँ से जो आर्टिकल है वो थोड़े छोटे छोटे हैं, इनको हम लोग जल्दी कवर कर पाएंगे। न्यूज़ में क्यों है, सरकार ने डिसाइड किया है कि सरकार लगभग छप्पन हज़ार सत्ताईस करोड़ रुपए एक तरीके से रिलीज़ करेगी, क्योंकि बहुत सारा जो एक्सपोर्ट है उसके अंदर यहाँ पर रिलीफ प्रोवाइड किया जाएगा। तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया टू रिलीज पेंडिंग क्लेम्स। देखो क्या होता है ना, मान लो ये व्यक्ति है, एक्सपोर्टर है, ये एक्सपोर्ट करता है, इसको गवर्नमेंट की साइड से, सरकार की साइड से इसको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं। सरकार ने लंबे समय से इनको बेनिफिट नहीं दिया था, अब यहाँ पर सरकार इनको सारे बेनिफिट प्रोवाइड करवा रही है। उसके लिए अमाउंट जो है छप्पन हज़ार सत्ताईस करोड़ रुपये अनाउंस कर दिया है। ये सारे पैसे प्रोवाइड करवाने वाले हैं, ठीक है। और ये अलग अलग कैटेगरीज के अंदर प्रोवाइड किया जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है। आर्टिकल पीआईबी का है, आप लोग यहाँ पर नीचे की साइड देख सकते हो।
यहाँ पर बोला गया, देखो एक्सपेक्टेड यह है लगभग पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा एक्सपोर्टर्स हैं जिनको इसका बेनिफिट मिलने वाला है, जिसमें से 98% कहाँ से बिलोंग करते हैं, एमएसएमई से। माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, छोटे मोटे एंटरप्राइजेस हैं, उन कैटेगरीज के अंदर सबसे ज़्यादा यहाँ पर ये सरकार इंसेंटिवाइज प्रोवाइड करवाने वाली है, इंसेंटिव्स प्रोवाइड करवाने वाली है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, गवर्नमेंट ने टारगेट रख रखा है कि हम लोग 400 बिलियन डॉलर तक का अपना एक्सपोर्ट करें साल 2021-22 के अंदर, और इसके लिए और ज़्यादा एक्सपोर्टर्स को इंसेंटिव दिए जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा प्रोवाइड किया जाएगा, बहुत सारे फायदे मिलेंगे, तो एक्सपोर्टर को मोटिवेशन मिलेगा, एंकरेज होगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर प्रोडक्शन करने के बाद एक्सपोर्ट कर पाएगा। ओके, तो यहाँ पर आप कह सकते हो बहुत सारी स्कीम्स हैं। स्कीम्स कौन कौन सी हैं आप देख पाओगे, जैसे कि merchandise export from India scheme हो गया, service export from India scheme हो गया, रिबेट ऑफ स्टेट लीवाइस हो गया, rebate of state council and central tax हो गया, remission of duties and taxes हो गया। अब इसका मतलब क्या है, ये सारी स्कीम क्या करती हैं, एक्सपोर्टर को बेनिफिट देती हैं। जैसे कि हमने बात करा, जैसे कोई देखो कोई एक्सपोर्ट कर रहा है तो एक्सपोर्ट एक्सपोर्टर को क्या करना पड़ेगा, स्टेट के बहुत सारे चार्जेस देने होते हैं, ड्यूटीज़ पे करनी होती है, टैक्सेस प्रोवाइड करवाने होते हैं, सेंट्रल टैक्सेस देने होते हैं, तो इन सब के अंदर छूट मिलेगी, इन सबको कहीं ना कहीं कम करवाया जाएगा, तो इससे यहाँ पर एक्सपोर्टर को फायदा होता हुआ नजर आएगा, एक्सपोर्टर ज़्यादा पैसे बचा पाएगा और ऑब्वियसली बात वो ज़्यादा एक्सपोर्ट करेगा, ये सारी चीज़ें देखकर, और इससे जो हमारी सरकार है उसका टारगेट भी अचीव होता हुआ नजर आएगा। देन आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट आर्टिकल इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, अगेन इकोनॉमी आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पे चर्चा हो रही है आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर के बारे में, तो इंडियन मिशन के अंदर आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर उतर चुका है। न्यूज़ में क्यों है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ये एक आर्टिकल अगेन पीआईबी का देखने को मिलेगा, ठीक है। तो पीआईबी के बहुत सारे आर्टिकल्स आज मैंने लिए हुए हैं। तो यहाँ पर ट्राइफेड, ट्राइफेड की फुल फॉर्म है tribal cooperative marketing development federation of India. इन्होंने ट्राइबल ने कोलेब्रेशन किया किसके साथ, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के साथ। तो ये जो ट्राइफेड है इसने कोलेब्रेशन किया मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के साथ। अब यहाँ पर ये लोग कोलेब्रेशन कर कर क्या करेंगे, आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर को बनाने वाले हैं। लगभग एक तरीके से हंड्रेड इंडियन मिशंस के अंदर यहाँ पर एक काम किया जाएगा। तो देखो जो पहला आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर है इसका उद्घाटन ऑलरेडी हो चुका है इंडियन एम्बेसी के अंदर। जो इंडियन एम्बेसी है बैंकॉक थाईलैंड के अंदर, वहीं पर इसका एक तरीके से उद्घाटन हुआ है। तो लगभग आप कह सकते हो भारत की जो सौ एम्बेसीज हैं दुनिया भर में, वहां पर आत्मनिर्भर भारत एक कॉर्नर लगाने वाले हैं हम लोग, ये फोकस रखा गया। जो ट्राइफेड है, एक ट्राइफेड क्या एग्जैक्टली मैं आपको बता दूं, जो ये ट्राइफेड है इसकी फुल फॉर्म है tribal cooperative marketing development federation of India. ये एक उच्च लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मेन काम करता है। किसके अंडर में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंडर में आता है। ये बहुत सारी स्कीम्स के अंदर वर्क करता है, जैसे वन धन प्रोग्राम हो गया, एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस हो गया, एमएफपी हो गया, या ट्राइफूड वाला, इन जैसी स्कीम्स के अंदर ये काम करता हुआ नजर आता है। तो आत्मनिर्भर भारत, ये जो कॉर्नर है ना, एक तरीके से ऐसा एक स्पेस होगा जो कि कहीं ना कहीं जीआई टैग को प्रमोट करेगा, ठीक है। मान लो इंडिया के अंदर कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसको जीआई टैग प्राप्त है, तो उस प्रोडक्ट को ये प्रमोट करता हुआ नजर आएगा। क्वेश्चन ये है, ये जीआई टैग क्या होता है? तो जीआई टैग मान लो एक प्रोडक्ट है, ये इस जगह का एक आम है, मैंगो है, इसको जीआई टैग मिल चुका है, तो उस जगह पर एक इंपॉर्टेंस मिल जाएगी कि इस जगह का आम बिल्कुल प्योर है, इसको जीआई टैग मिला है। क्यों मिला है? क्योंकि यहाँ पर ये खास आम है।
इसके अंदर कुछ फीचर्स हैं, यूनिक है ये, इस वजह से इसको जीआई टैग मिला है। तो इस वजह से जो जोग्राफिकल इंडिकेशन है, यानी इस जगह का ये आम ये बढ़िया है, इस जगह का ये प्रोडक्ट ये बढ़िया है। जो जोग्राफिकल इंडिकेशन है ये कौन देता है, ये रिकग्नाइज करता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। और आपको ध्यान रखना है यहाँ पर ये जोग्राफिकल टेरिटरी को डिनोट करता है, यानी कहाँ से ये प्रोडक्ट बिलोंग करने वाला है। जैसे कश्मीरी शॉल, जो पश्मीना शॉल हो गया, कश्मीरी शॉल जिसको हम लोग बोलते हैं उसको जीआई टैग मिला हुआ है। कश्मीरी सैफरॉन हो गया जो हाल ही में न्यूज़ में था, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं सैफरॉन, जो यहाँ पर केसर जिसको बोला जाता है, उसको जीआई टैग मिला है। तो कश्मीर का नाम लगा हुआ है ना, तो कश्मीर यहाँ पर एक तरीके से एक इसका जोग्राफिकल इंडिकेशन हो गया। तो जीआई टैग यहाँ पर मिला है। आप कह सकते हो एक प्रोडक्ट तो दिया जाता है जो कि प्रोडक्ट एक यूनिक है। इंडिया जीआई टैग का एक तरीके से सिग्नेटरी है। देखो एक कन्वेंशन बैठाया गया था जब यहाँ पर जीआई टैग की बात चल रही थी, और वो एक्ट बना था geographical indication registration and protection act 1999, जो कि वर्किंग में आया सितंबर 2003 से, और इंडिया भी इसका सिग्नेटरी, इंडिया ने भी इसको साइन कर रखा है। इंडिया के अंदर भी बहुत सारे प्रोडक्ट आपको जीआई टैग वाले देखने को मिलेंगे। इंडिया के अंदर जो जोग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री वाला ऑफिस है वो चेन्नई के अंदर लोकेटेड है, वहाँ से आपको जीआई टैग लेना पड़ता है। तो यहाँ पर एक तरीके से जो रजिस्ट्रेशन है जोग्राफिकल इंडिकेशन का वो 10 साल के लिए उपलब्ध होता है। 10 साल के बाद अगर आप चाहते हो उसको बढ़ाना तो उसको बढ़ा भी सकते हो। इसी टाइप के और भी बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं भारत के अंदर, जैसे आदि महोत्सव हो गया, go tribal campaign, tribes India, तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो आपको ध्यान रखना है जो आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर होगा दुनिया भर के अंदर, दुनिया भर के अंदर जो ये कॉर्नर होने वाले हैं ये कहीं ना कहीं जीआई टैग को प्रमोट करने में नजर आने वाले हैं। ओके, उसके बाद आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल बात करता है जीएस पेपर वन ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से, प्लस जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से। लास्ट आर्टिकल है दुनिया का नॉर्दर्न मोस्ट आइलैंड यहाँ पर देखने को मिला, ऐसा आइलैंड जो कि दुनिया भर में नॉर्थ साइड में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर उसी आइलैंड की यहाँ पर ये पिक्चर आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये आइलैंड कहाँ पर है। तो ये जो नया आइलैंड है ये डिस्कवर हुआ है ग्रीनलैंड कोस्ट के ऑफ साइड पर, ग्रीनलैंड कोस्ट से थोड़ी सी दूर पर ये आइलैंड प्राप्त देखने को मिला। Indian Express का ये आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा, एक नया आइलैंड डिस्कवर किया गया है। आप देखेंगे हम लोग इस डिस्कवरी का नाम क्या है। सबसे पहले मैप में देख लो, ऊपर आप लोग देख पा रहे हो, जब आप वर्ल्ड मैप देखोगे यूरोपियन कंट्रीज हो गया, ऊपर ग्रीनलैंड देखने को मिलेगा। ग्रीनलैंड से ऊपर की साइड, ऊपर और नॉर्थ साइड में जाओगे तो पूरे दुनिया भर का, मतलब आप कह सकते हो यहाँ पर ये जो पूरी दुनिया है नीचे, ठीक है, पूरा यहाँ पर आप कह सकते हो पूरा वर्ल्ड है, इधर इंडिया, इधर यूरोप, उधर फिर उसके बाद चाइना, जापान, नीचे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इधर यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, इधर पूरा अफ्रीका, ये पूरी की पूरी क्या है, पूरी का पूरा यहाँ पर वर्ल्ड मैप है। इसका जो नॉर्थ साइड है वो ऊपर की साइड है। अब नॉर्थ साइड जो बिल्कुल एकदम टॉप टॉप नॉच नॉर्थ पर जो यहाँ पर आइलैंड है वो एक तरीके से ये वाला आइलैंड है जो कि नया आइलैंड प्राप्त हुआ है, ठीक है, नया आइलैंड यहाँ पर डिस्कवर किया गया है, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जो पीस ऑफ आइलैंड यहाँ पर देखने को मिला, ये आइलैंड एक तरीके से किसके आगे देखने को मिला है, उदाक, उदाक, उदाक नाम ध्यान रखना। अभी तक इस आइलैंड से पहले पूरे पृथ्वी का जो नॉर्थ वाला आइलैंड हुआ करता था वो उडाक हुआ करता था। अब उदाक के बाद यहाँ पर आप कह सकते हो एक नया आइलैंड देखने को मिला जिसको नाम दिया गया है क्वाकरताक एवनलारक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्वाकरताक एवनलार के यहाँ पर कुछ इस प्रकार से नाम दिया गया है, जो कि यहाँ पर आप इसको प्रोनाउंस कर सकते हो, स्पेलिंग देख लेना।
तो रिसर्चर्स ने यहाँ पर इसको सजेस्ट किया है, जो डिस्कवरी है उसको नेम ये देना चाहिए। एक तरीके से सी बेड मड की तरह यहाँ पर आपको आइलैंड देखने को मिलेगा। बोला गया ग्लोबल वार्मिंग का एक बहुत बड़ा इफेक्ट है, लेकिन यहाँ पर देखो बहुत सारे रिसर्चर्स ने बोला कि जो नया आइलैंड है कोई यहाँ पर ये क्लाइमेट चेंज का डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस नहीं है, ये होते हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा था, बहुत सारे जो रिसर्चर्स थे वो सारे सैम्पल्स वगैरह कलेक्ट कर रहे थे। सैम्पल्स कलेक्ट करते करते यहाँ पर ये आइलैंड देखने को मिला यहाँ पर। तो आपको ध्यान रखना है ये आइलैंड कहाँ पर लोकेटेड है, नॉर्थ साइड में, दुनिया भर के नॉर्दर्न मोस्ट साइड में ये लोकेटेड है। नॉर्दर्न मोस्ट साइड में पहले एक और आइलैंड हुआ करता था जो कि पूरे नॉर्थ साइड में था, जिसका नाम था उदाक। अब उदाक से और भी नॉर्थ साइड में एक आइलैंड मिल चुका है जिसका नाम यहाँ पर काफ़ी डिफिकल्ट सा है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। आई होप गाइस आप सभी लोगों को सारे आर्टिकल्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है हमारे यूपीएससी पर्सपेक्टिव से। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। और जाकर आप लोग टेलीग्राम से इस लेक्चर की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। तो आज के लिए बाय बाय।